हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, आपकी दिवाली अच्छी मनी होगी। आपकी दिवाली को और अच्छा बनाने के लिए मैं आपके लिए एक न्यूज़ लेके आया हूँ। मैं भी आप ही की तरह कनाडा जाना चाहता हूँ और मेरी भी एडमिशन हो चुकी है, लेकिन अभी वीज़ा लगने के लिए वेट कर रहा हूँ। और मैं भी आप ही की तरह इस न्यूज़ का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था कि कब इंडिया में वी ओपन हो। मेरी भी यूनिवर्सिटी से डेडलाइन आ चुकी है, तो मुझे उस डेट से पहले पहले अपना वीज़ा सबमिट उनको करवाना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की न्यूज़।
सो फाइनली अब दिवाली पे एक Good News देखने को मिली है। फाइनली कनाडा के वीएसीज जो इंडिया में हैं वो खुलने स्टार्ट हो गए हैं। पूरी न्यूज़ देने से पहले मैं आपको एक बार रिकैप करवा दूं। ये सिलसिला शुरू हुआ था मार्च, जब लॉकडाउन शुरू हुआ था। लॉकडाउन के कारण कनाडा के वीएसीज सारे बंद हो गए थे, जिसकी वजह से ना तो अप्रैल का इंटेक हुआ और ना ही सितंबर का, और सबकी आस थी जनवरी इंटेक पे। अप्रैल और सितंबर के लिए ए आए, स्टूडेंट्स ने स्टडी ऑनलाइन स्टार्ट की इसी आस में कि वो जनवरी इंटेक में कनाडा चले जाएंगे। फिर एक लंबे इंतज़ार के बाद अक्टूबर में एक न्यूज़ आती है कि कनाडा अपने सारे वीएसीज खोल रही है, लेकिन इंडिया में वीएसीज अक्टूबर के एंड तक बंद रहेंगे, बट जिनकी बायोमेट्रिक्स हो चुकी है उनके लिए पासपोर्ट सबमिशन की सर्विस स्टार्ट कर रहे हैं। फिर दो November को बहुत ज़्यादा बैड न्यूज़ आती है कि इंडिया में वीएसीज November के एंड तक भी बंद ही रहेंगे। इस न्यूज़ के बाद स्टूडेंट्स का सारा हौसला गिर गया और इस न्यूज़ के बाद ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका था कि जनवरी इंटेक भी नहीं होगा। इसके एक हफ्ते बाद नौ November को न्यूज़ आती है कि हम लोग प्लान कर रहे हैं कि इंडिया में वीएसीज रीओपन हो। और फिर न्यूज़ आती है तेरह November को, जो कि आज की वीडियो का टॉपिक है। नादिर पटेल जी, जो कि high commissioner for Canada to India है, उन्होंने ये ऑफिशियली अनाउंस किया है कि उनका जो फर्स्ट फेज था वीएसीज ओपन करने का, वो सक्सेसफुली ओपन हो गए हैं और हम लोग वीएसीज ओपन कर रहे हैं जितनी जल्दी हो सके। अभी कंफर्म डेट नहीं बता सकते, नेक्स्ट वीक तक आपको वेट करना होगा। तो फाइनली कुछ तो Good News आई है और हम लोग होप ही कर सकते हैं कि वीएसीज जल्दी से जल्दी ओपन हो और आपका कनाडा पढ़ने का सपना जल्दी साकार हो। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जो ये न्यूज़ का वेट कर रहे थे। So hope for the best, good luck. मिलते हैं अगली वीडियो में।